Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech guys मैं हूं भागीरथ गिरी और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप JavaScript का यूज करके और सेट टाइम इंटरवल का या सेट टाइम आउट का यूज करके आप किस तरीके से एक Digital Clock बना सकते हो। Digital Clock कैसी होती है गाइस, मैं आपको दिखा देता हूं पहले। तो अब आप स्क्रीन पर देख सकते हो ये एक Digital Clock है जिसमें टाइम दिखा रहा है, अभी जो करंट टाइम चल रहा है वो, और साथ साथ में ये टाइम कंटिन्यूसली चेंज भी हो रहा है। तो आपको ये चीज अच्छे से कंफर्म है कि जो हमारा HTML है, CSS है, वो पेज रिफ्रेश पे ही काम करता है। तो हमको पेज में अगर कुछ भी चेंजेस ऐसे करवाने हैं जो बिना पेज रिफ्रेश हुए हो तो वो JavaScript ही कर सकती है। तो ये जो क्लॉक है वो आपकी JavaScript से चल रही है और इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम अपना एक यूजर डिफाइंड फंक्शन बनाएंगे और वो फंक्शन हमें हेल्प करेगा इस क्लॉक को डिस्प्ले करवाने के लिए। तो मैं क्या करने वाला हूँ, सबसे पहले मैं एक फाइल बनाऊंगा और उस फाइल का यूज करूंगा। तो एक सबलाइम पर नई फाइल बना देता हूँ मैं। गाइस ये मेरी एक फाइल है और इसको HTML का डॉक्यूमेंट बना देते हैं और इस HTML के डॉक्यूमेंट में हम लोग यूज करने वाले हैं यहाँ पर हमारे कोड को। तो सबसे नीचे नीचे मैं यहाँ पर स्क्रिप्ट टैग लगाता हूँ और स्क्रिप्ट टैग के अंदर मैं एक फंक्शन बनाऊंगा। वो फंक्शन क्या करेगा, वो फंक्शन यहाँ पर एक h1 नाम के टैग के अंदर डिस्प्ले करवाएगा कंटिन्यूसली हमारे क्लॉक को। तो पहले यहाँ पर मैं सिर्फ सिंपली एक क्लॉक लिख देता हूँ और ताकि आपको दिखा सकूँ कि कैसा दिख रहा है, और कुछ हम लोग इसको स्टाइलिंग दे देंगे। तो क्या करने वाला हूँ मैं, सबसे पहले इसको देखते हैं हम लोग ब्राउजर पे। और अब आप देख सकते हो ये ब्राउजर पे मुझे दिख रहा है और इसको कुछ फॉर्मेट करना है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इसकी फॉन्ट की साइज बढ़ा देता हूँ। तो फॉन्ट की साइज बढ़ाने के लिए आप क्या करना है, एच वन को टारगेट करो, फिर फॉन्ट की साइज इंक्रीज करो। फॉन्ट की साइज मैं हंड्रेड पिक्सल्स कर देता हूँ और टेक्स्ट अलाइन कर देता हूँ सेंटर, और यहाँ पर से हम लोग लगा देते हैं एक फॉन्ट फैमिली ताकि इसका फॉन्ट थोड़ा सा अलग दिखे। तो फॉन्ट फैमिली, और ये फॉन्ट फैमिली हो गई मेरे पास। और अब देखते हैं कैसा हमको दिख रहा है ये। तो आप देख सकते हो ये क्लॉक लिखा हुआ दिख रहा है। हम क्या करेंगे, इस क्लॉक लिखे हुए के अंदर ही हम अपनी क्लॉक को लाकर रखेंगे। तो हम लोगों को ये एच वन को टारगेट करना होगा। तो अभी जो आपको सिंपली क्लॉक दिख रही है उसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि जस्ट ये दिखाने के लिए था कि फॉन्ट कैसा दिखेगा। और अब मुझे क्या करना है, मुझे यहाँ पर एक बनाना है फंक्शन। तो एक फंक्शन बना देता हूँ और इस फंक्शन का नाम होगा शो टाइम। ये क्या करेगा, आपको टाइम दिखाएगा। और यहाँ से इस फंक्शन को हम लोगों को बनाना होगा ताकि ये टाइम दिखा सके। तो गाइज अब आपको समझना है इंपॉर्टेंट कंसेप्ट। सबसे पहले हम क्या करेंगे, वेरिएबल बनाएंगे डी और उस वेरिएबल को बना देते हैं न्यू डेट। तो ये क्या करेगा, डेट की क्लास को एक्सटेंड करेगा डी। उसका एक ऑब्जेक्ट बन गया है और उसका ऑब्जेक्ट हम लोग यूज करने वाले हैं आगे फर्दर। तो मुझे अगर वेरिएबल एच के अंदर अगर मुझे आवर्स चाहिए, जो करंट आवर्स चल रहे हैं वो चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा मुझे, तो डी डॉट गेट आवर्स। ये मैंने आपको पिछले वीडियो में जो date and time functions, date time के जो फंक्शंस बताए थे उसमें मैंने आपको समझाया है कि आवर्स चाहिए तो आप कुछ इस तरीके से निकाल सकते हो। फिर मुझे चाहिए वेरिएबल, वेरिएबल के अंदर मिनट्स, तो मैं एम ले रहा हूँ और डी डॉट गेट मिनट्स कर देता है। तो ये क्या करेगा, मुझे मिनट्स दे देगा। तो गेट मिनट्स, और सेम एज इट इज मुझे क्या चाहिए, सेकंड्स चाहिए, तो करंट सेकंड, तो डी डॉट गेट सेकंड्स कर देंगे हम लोग।
तो ये होगा डी डॉट गेट सेकेंड्स। अब गाइस आपको ये समझना है कि ये जो डेट आप बनाते हो, जब डी वेरिएबल आप बनाते हो तो उसका जो डेट जो उसके अंदर स्टोर होती है वो उस टाइम पर स्टोर होती है जब आपका डेट वाला ये इंस्टेंस क्रिएट हुआ है, मतलब ये जो आपका डेट क्रिएट हुआ है तब स्टोर होती है। तो आपको हर बार क्या करना होगा, हर बार हर सेकंड इसको रिफ्रेश करना होगा। और हर सेकंड रिफ्रेश करने के लिए हम लोग किसका यूज कर सकते हैं, हर सेकंड रिफ्रेश करने के लिए हम लोग यहाँ पर यूज कर लेंगे सेट टाइम आउट। और सेट टाइम आउट क्या करेगा, एक फंक्शन को कॉल करेगा। किस फंक्शन को, सो टाइम को। कितने बाद, हर थाउजेंड मिली सेकेंड्स के बाद। थाउजेंड मिली सेकेंड्स का मतलब क्या होता है, एक सेकंड। तो हर सेकंड ये फंक्शन वापस पूरा के पूरा कॉल होगा और नई वैल्यू स्टोर होगी। और फिर क्या होगा, आपके पास यहाँ पर सेट टाइम आउट फिर से कॉल हो जाएगा। तो हर बार ये एक लूप, कंटिन्यूस लूप बन जाएगा। ये फंक्शन कॉल हुआ और फिर वापस सेट टाइम आउट पे आएगा, सेट टाइम आउट इसको एक हज़ार मिली सेकंड यानी वन सेकंड बाद वापस कॉल कर देगा। तो ये कंटिन्यूस चलता जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ कैसे हम लोग इसको डालेंगे, स्टोर करेंगे। तो मैं एक टाइम नाम का वेरिएबल बना देता हूँ। तो वेयर टाइम, और टाइम नाम के वेरिएबल के अंदर मुझे क्या चाहिए, आवर्स चाहिए, जो करंट आवर्स चल रहा है वो रखेंगे हम लोग। और फिर प्लस एक स्ट्रिंग बनाऊंगा ऐसी जिससे मुझे आ, कुछ इस तरीके का फॉर्मेट दिख सके। मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, कुछ इस तरीके का मुझे फॉर्मेट दिख सके, तो उसके लिए एक स्ट्रिंग बना देता हूँ। तो ये हो गया मेरे पास आवर्स। फिर हमारे मिनट्स होंगे, तो मिनट्स के लिए यहाँ पर रख देता हूँ मिनट्स, और फिर ये कॉलन आ जाएगा यहाँ पर, और इस कॉलन को हम लोग यूज कर लेते हैं। फिर यहाँ पर लगा देता हूँ प्लस, और एट द एंड हमें क्या चाहिए, सेकंड्स चाहिए। तो ये हमारा क्या बन गया, एक टाइम नाम का वेरिएबल बन जाएगा। और इस टाइम नाम के वेरिएबल को मैं क्या करने वाला हूँ, document dot get element by जो टैग नेम है उससे रखवाने वाला हूँ। तो document dot get element by tag name लगा देते हैं इधर। और टैग नेम कौन सा है हमारा, एच वन टैग है, तो एच वन टैग यहाँ पर आ जाएगा। और एच वन टैग के अंदर हमको रखना है, तो ये हमारा एच वन टैग है यहाँ पर। और इसके जीरोथ की पर, जीरोथ की इसलिए रख रहा हूँ मैं क्योंकि गेट एलिमेंट्स है, इसका मतलब क्या बनेगा, एक एरे बनेगा। और हमको कौन सा चाहिए, जो सबसे पहले वाला है उसके अंदर मुझे क्या डलवाना है, अपना यहाँ से टाइम डलवाना है। तो एच वन टैग हो गया, और फिर डॉट, और फिर इसके हम लोग इनर टेक्स्ट के अंदर, इनर और टेक्स्ट के अंदर क्या करोगे आप, वैल्यू डलवा दोगे कौन सी, टाइम वाली। तो ये टाइम कहाँ से आया है, ये जो आपने वेरिएबल ऊपर बनाया था वो टाइम है। तो गाइज यहाँ तक करने के बाद आपको क्या करना होगा, इस फंक्शन को पहली बार तो कॉल करवाना होगा, क्योंकि पहली बार ये फंक्शन कॉल नहीं हो रहा है। आपको क्या करना है, एक बार तो इस फंक्शन को कॉल करना है खुद से। अब मैं नहीं चाहता कि किसी बटन पे क्लिक होके ये कॉल हो, क्योंकि बटन पे क्लिक होके कॉल होना मतलब क्या कि वेबसाइट पर कोई आया, उसने क्लिक किया तब क्लॉक चालू हुई, नहीं। तो हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं बॉडी जैसे ही ऑन लोड हो जाए, मतलब बॉडी के लोड इवेंट पे लगाना है। तो बॉडी ऑन लोड पे मैं क्या करूंगा, बॉडी ऑन लोड पे सो टाइम वाला फंक्शन पहली बार कॉल करवा दूंगा। तो जैसे ही बॉडी लोड हो जाएगी उस टाइम क्या होगा, पहली बार सो टाइम फंक्शन कॉल होगा और ये चलेगा और ये पूरा पूरा टाइम उसमें आ जाएगा। और फिर हर बार थाउजेंड मिली सेकेंड्स के बाद यानी वन सेकेंड्स के बाद ये हमारी क्लॉक चलती जाएगी। तो आप देख रहे हो क्लॉक कंटिन्यूसली चलती जा रही है और ये ट्वेल्व, नाइन और फिफ्टी फोर, बट अभी भी ये वाला फॉर्मेट हमारे पास नहीं आया, जो फॉर्मेट हमें चाहिए वो नहीं आया, ए एम पी एम नहीं आया। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसके लिए आपको कुछ और लॉजिक्स लगाने होंगे। तो और लॉजिक्स में मैं क्या करूंगा, सबसे पहले यहाँ लगाऊंगा वेयर, और वेयर के अंदर मैं लगाने वाला हूँ सबसे पहले एक सेशन नाम का वेरिएबल। तो सेशन क्या करेगा, हम उसमें बताएंगे सबसे पहले कि एएम चल रहा है। सेशन में हम लोग डिफॉल्ट में क्या रखेंगे, एएम, और इसमें यहाँ पर मैं कॉन्कैटिनेट करवा देता हूँ यहाँ पर सेशन, तो ये दिखाएगा आपको सेशन कौन सा चल रहा है, एएम। बट अभी एएम चल नहीं रहा है एग्जैक्टली, अभी क्या चल रहा है, पीएम चल रहा है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक स्पेस लगा देता हूँ, तो एक स्पेस के लिए हमको इधर कॉन्कैटिनेट करवाना होगा और ये एक स्पेस आ जाएगा। आप देख सकते हो अभी चल रहा है एएम, बट अभी एग्जैक्टली एएम चल ही नहीं रहा, अब क्या चल रहा है, पीएम चल रहा है। ये देखो अब पीएम चल रहा है, तो इसको कन्वर्ट करना होगा हमको। कन्वर्ट करने के लिए हमको क्या करना है, हम लोगों को कुछ लॉजिक्स लगाने होंगे। बट उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर जब 60 आ जाता है तो 60 के बाद क्या आता है, 1 2 3 4 आता है, बट मुझे वो नहीं चाहिए। अभी देखना आप 60 आएगा, 60 के बाद 1 2 3 4 आएगा, बट हमको वो नहीं चाहिए। हमको क्या चाहिए, 0 1 0 2 0 3 ऐसा चाहिए। तो उस केस में आप क्या करोगे, उस केस में आप सब पे लॉजिक लगाओगे, आवर्स पे भी लगाओगे, मिनट्स पे भी लगाओगे, सेकंड्स पे भी लगाओगे। तो हम लोग यूज करेंगे टर्नरी ऑपरेटर का, आर इज इक्वल टू, अगर आवर्स जो है वो 10 से छोटे होते हैं, मतलब आवर्स क्या है 10 से छोटा है, तो ट्रू कंडीशन क्या होगी, तो ट्रू कंडीशन में आप क्या करोगे, कॉन्कैटिनेट करवाओगे जीरो को किसके साथ, आवर्स के साथ। अगर आवर्स जो है वो 10 से छोटा है यानी 9 है तो 0 9 दिखना चाहिए, 0 8 दिखना चाहिए, और वरना आप आवर्स को एज इट इज डलवा दोगे। तो ये क्या कर रहा है, टर्नरी ऑपरेटर वर्क कर रहा है। पहले क्या चेक करता है, ट्रू फॉल्स की कंडीशन, क्या आवर्स 10 से छोटा है, है तो जीरो के साथ कॉन्कैटिनेट करके आर आ जाएगा, 10 से छोटा यानी 9 तो 0 9 दिखेगा, और वरना क्या दिखेगा, 10 से बड़ा यानी 10 दिख सकता है, 11 दिख सकता है। और सेम एज इट इज हमको यूज करना है तो हम लोग मिनट्स के लिए भी यूज कर लेते हैं, क्योंकि मिनट्स भी तो जीरो से, मिनट्स भी तो हमको 10 से छोटे मिल सकते हैं, और एज इट इज सेकंड्स के लिए भी यूज करना है क्योंकि सेकंड्स भी तो 10 से छोटे मिल सकते हैं। तो ये हो गया हमारे पास। और एक बार रिफ्रेश करता हूँ एक बार इस पेज पर, और अब आप देखोगे तो 0 1 0 2 0 3 0 4 ऐसे दिखा रहा है। पहले कैसे दिखा रहा था, 1 2 3 4 दिखा रहा था। अब हम वो कंडीशन लगाएंगे जिससे हम लोग जज कर सकते हैं कि अगर 12 के बाद 13 आए तो वो 13 क्या हो, 13 ना बने 12 बन जाए। तो उस कंडीशन में आपको क्या करना होगा, उस कंडीशन में आपको लगाना होगा if hours is greater than 12। अगर आवर्स जो है वो 12 से बड़े हो जाते हैं तब आपको क्या करना है, hours is equal to hours minus twelve करवा देना है। तो गाइस इस केस में क्या होगा, इस केस में कुछ इस तरीके से वर्क करेगा कि जैसे ही आवर्स 12 से बड़े हो जाएंगे यानी 13 हो जाएगा, तो फिर यहाँ पर क्या चलेगा कि आवर्स इज इक्वल टू 13 और माइनस ट्वेल्व, तो 13 माइनस ट्वेल्व कितना होता है, 13 माइनस ट्वेल्व फिर से वो एक हो जाएगा, तो वो एक बन जाएगा। और ये कंडीशन आपकी यहाँ पर नीचे चल जाएगी, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये एक जो है वो जीरो एक यानी जीरो वन बन जाएगा, और उसके बाद आपको यहाँ से ये 12 दिखेगा। बट हमको अभी क्या चाहिए, ए एम पी एम का भी लॉजिक लगाना, तो ए एम पी एम के लिए आप क्या करोगे, ए एम पी एम के लगाओगे if hours is greater than और इक्वल्स टू, यहाँ पर आप चेक करोगे अगर hours greater than equals to 12 होते हैं तो सेशन को चेंज करके क्या कर दो, सेशन को चेंज करके पीएम कर दो। तो ये क्लॉक आपकी 24 आवर्स चलती जाएगी और कैसे चलेगी, 12 आवर्स कंसेप्ट से चलेगी। तो अब जैसे यहाँ पर एक बजेंगे तो ये क्या हो जाएगा, 13 हो जाएगा और साथ ही साथ ये पीएम चलेगा। ये पीएम कब तक चलेगा, जब तक आपका ये जो आवर्स है वो 12 से बड़े या उसके इक्वल है। जैसे ही वापस रात के 12 बजेंगे यानी 0 0 हो जाएगा, तब उस केस में ये जो आपका पीएम दिख रहा है वो क्या बन जाएगा, आपका एएम बन जाएगा यहाँ पर। और ये क्लॉक आपके पूरे टाइम चलती रहेगी जब तक आपका ब्राउजर यहाँ पर ओपन है तब तक तो चल ही रही है। अगर आपने यहाँ से क्लोज कर दिया और वापस इसको ओपन करोगे तो ये उसके अकॉर्डिंग फिर से चलना शुरू हो जाएगी। तो आई होप गाइज आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हमारा ए एम पी एम का कंसेप्ट वर्क करता है, किस तरीके से हम 12 आवर्स को 24 आवर्स को मैनेज कर सकते हैं और किस तरीके से आप एक बहुत ब्यूटीफुल Digital Clock बना सकते हो। That's it for this video, thank you so much for watching.